Hello students, class 11th physics में एक चैप्टर कंटिन्यू कर रहे हैं, dynamic of uniform circular motion. उसी का ही एक टॉपिक देख रहे हैं हम, motion of a vehicle on a circular banked road के ऊपर हम एक डिस्कस कर रहे हैं। तो जैसे कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो रोड होते हैं या रेलवे ट्रैक होते हैं, वो जहाँ पर राउंड होता है, जहाँ पर भी टर्न होता है, वहाँ पर उसकी आउटर एज जो है वो थोड़ा सा उठा हुआ होता है। तो वो क्यों होता है उसके बारे में आज हम समझेंगे। जैसे कि हमने डिस्कस पहले भी किया है कि जो वेलोसिटी होती है, जो मैक्सिमम वेलोसिटी होती है, वो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन पे डिपेंड करती है। अब ये कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहाँ का होता है? टायर और रोड का। जब भी कोई कार मान लेते हैं, एक कार है जो क्या कर रही है, एक रोड के ऊपर या एक सर्कल में क्या कर रही है, व्हीकल चल रहा है, तो उसके बीच में जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है टायर और रोड का, उसके ऊपर ही उस रोड की वेलोसिटी क्या करती है, डिपेंड करती है, मैक्सिमम वेलोसिटी। यदि उससे ज़्यादा यदि हम लेते हैं तो हमारी जो कार है वो पलटने का डर होगा या उस सर्कल से वो बाहर हो जाएगी। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना होता है। तो मैक्सिमम वेलोसिटी जो है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, पहली चीज़ किसके, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन के ऊपर डिपेंड करेगी। अब यदि कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो कम हो जाता है, कम हो जाता है, कब कब कम होगा, जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो कब कम होगा, जब जो रोड है वो गीला है या जो टायर जो है वो कैसे हो चुके हैं, घिसा चुके हैं या चिकने हो चुके हैं, तो जो म्यू की जो वैल्यू है वो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। अब यदि आपके टायर, यदि रोड जो है वो गीला है, वीट है, या जो टायर है वो चिकने हैं, घिसा चुके हैं, तो आपको क्या करना होता है, गाड़ी को धीरे चलानी होती है। यदि आप गाड़ी को तेज़ चलाएँगे तो उससे आपकी गाड़ी जो कार है वो फिसलने का डर होता है, है ना। तो इसी के लिए हम इसको थोड़ा सा और समझते हैं। तो जो भी फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है, जो भी सेंट्रीपिटल फोर्स है, सेंट्रीपिटल फोर्स क्या करता है, किसी भी बॉडी को किसी सर्कल में घूमने के लिए एक फोर्स अप्लाई करता है जो उसको उसी सर्कुलर पाथ पे क्या करता है, घुमाता है या मूव मूवमेंट करने के लिए, मूव करने के लिए एक एक्स्ट्रा फोर्स प्रोवाइड करता है। लेकिन जब हम जिस फोर्स ऑफ फ्रिक्शन की बात कर रहे हैं कि फोर्स ऑफ फ्रिक्शन या कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो कम है, यदि जिस तरीके से कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कम होता जाएगा वैसे ही जो उसकी वेलोसिटी है वो भी क्या क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। अब इसके बाद हम बात कर रहे हैं कि इस तरह की जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम के सॉर्ट आउट करने के लिए जितनी भी जो सर्कुलर पाथ होते हैं या रेलवे ट्रैक होती है या जो कर्व वाले रोड होते हैं, टर्न वाले जो रोड होते हैं, वहाँ पे क्या करते हैं, उसकी जो आउटर एज होती है उसे क्या करते हैं, थोड़ा सा वो उठा हुआ बनाते हैं, बैंक्ड रोड, जिसे क्या कहते हैं, बैंक्ड रोड कहते हैं, है ना। तो जिससे क्या मिलता है, एक रिस्पॉन्सिबल सेंट्रीपेटल फोर्स मिलता है, रिक्वायर्ड सेंट्रीपेटल फोर्स मिलता है, जो क्या करता है, उस बॉडी को सर्कल में घूमने के लिए क्या करता है या मूव करने के लिए फोर्स प्रोवाइड करता है और उस तरह की वेलोसिटी भी प्रोवाइड उसे करता है। तो डेफिनेशन यदि हम देखें तो the phenomena of rising of outer edge of a curve road above the inner edge is called banked banking of road. ये जो फिनोमिना है जिसके अंदर आउटर एज को क्या करते हैं, थोड़ा सा उठा हुआ बना देते हैं और इनर एज जो है, इनर एज जो है वो नॉर्मल पोजीशन पे होती है, तो इसे क्या कहा जाता है, बैंकिंग ऑफ रोड कहते हैं। साथ लिखा है the angle through which outer edge is raised above the inner edge is called angle of banking. जो इनर एज है, इनर एज जो होगी, इनर एज को के मुकाबले या उसके कंपेयर में आउटर एज को थोड़ा सा क्या कर दिया जाता है, राइज मतलब उठा दिया जाता है। तो ये जो उठाव होता है इसे एक एंगल के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसे, इस एंगल का क्या नाम दिया है, एंगल ऑफ बैंकिंग नाम दिया हुआ है। अब हम एक केस देख रहे हैं जिसके अंदर की फ्रिक्शन जो है वो प्रेजेंट है, कहाँ पर प्रेजेंट है, रोड पर प्रेजेंट है, टायर और रोड के बीच में, और रोड के बीच में प्रेजेंट है, है ना। तो आगे देखते हैं, let theta be the angle of banking. हमारे पास में थीटा है जो कहाँ बन रहा है, एंगल ऑफ बैंकिंग है, और आर जो है वो रेडियस है सर्कल की रोड की। अब यहाँ पे क्या कंसीडर कर रहे हैं, जो मास है गाड़ी का वो कितना है, एम है, और वो किस स्पीड के साथ मूव कर रहा है, वी के साथ, वी वेलोसिटी है या स्पीड है जिसके साथ वो क्या कर रहा है, फोर्स एक्टिंग कर रहा है या मूव कर रहा है। तो यहाँ पर जो कार है वो एक फोर्स अप्लाई कर रही है एम जी नीचे की तरफ, और एक नॉर्मल रिएक्शन आर है जो क्या है, जो रोड है वो कार के ऊपर एक फोर्स लगा रहा है कि वो उसके ऊपर क्या करे, बना हुआ रहे, ज़मीन के अंदर धंसे नहीं, तो इसलिए भी क्या कर रहा है, एक फोर्स जो है, जो रोड है वो एक अपवर्ड मतलब ऊपर की तरफ एक क्या कर रहा है, डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है, जो क्या करता है उसे उस रोड पे बनाए रखता है। तीसरा फोर्स है फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जो टायर और रोड के बीच में लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारे पास में तीन फोर्स दिए हुए हैं। अब हम बात कर रहे हैं कि नॉर्मल रिएक्शन आर जो है वो उससे जो नॉर्मल रिएक्शन है आप डायग्राम में देखेंगे तो नॉर्मल रिएक्शन जो आर है वो कितने टू पार्ट के अंदर रिजॉल्व होता है या टूट रहा है, डिवाइड हो रहा है। एक होता है आर कॉस थीटा और दूसरा होता है आर साइन थीटा। अब ये जो आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा है ये क्या कर रहे हैं, डायरेक्शन को शो कर रहे हैं, है ना। आर कॉस थीटा जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन को शो करेगा और आर आर साइन जो थीटा है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जो है एफ, ये कहाँ के कहाँ पे लग रहा है, आल्सो जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है उसके भी दो, उसको भी हमने दो कंपोनेंट में डिवाइड किया है, है ना, किसको, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को। पहला है आर एफ कॉस थीटा है और दूसरा है एफ साइन थीटा हो गया, ठीक है। अब आगे यदि हम इसे बात करें तो जो दोनों जो फोर्स हैं, एक आर साइन थीटा और आर कॉस थीटा जो है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में दो फोर्स लग रहे हैं, तो ये दोनों हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन वाले जो फोर्स हैं ये सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करते हैं। क्या करते हैं ये, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करते हैं या सेंट्रीपिटल फोर्स के इक्वल होते हैं। तो इसीलिए क्या लिखा है, R sine theta plus F cos theta equal M V square upon R. ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट है। लेकिन हम साथ ही साथ ये देख रहे हैं कि जो हमारे पास में जो फोर्स है, हमारे पास में जो फोर्स है एक एम जी है जो डाउनवर्ड वर्क कर रहा है और एक एफ साइन थीटा है, ये भी किधर की तरफ कर रहा है, वर्क कर रहा है, डाउनवर्ड में वर्क कर रहा है। जो आर कॉस थीटा है वो किधर की तरफ को वर्क कर रहा है, ऊपर की तरफ वर्क कर रहा है। तो यहाँ पे हमने इससे इसी इक्वेशन को सॉल्व करके R cos theta minus F sine theta equal M G A के यहाँ से हमने एक इक्वेशन बनाई है। इक्वेशन नंबर टू और equation number one, equation number one को इक्वेशन नंबर टू से हम क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। तो इक्वेशन नंबर वन को इक्वेशन नंबर टू से हम डिवाइड कर रहे हैं तो देखेंगे R sine theta plus F cos theta upon में R cos theta minus F sine theta. अब we square M यहाँ पे एम से एम कैंसिल हो चुका है तो M V square upon R और साथ ही में एम जी लिखा हुआ तो एम से एम कैंसिल हो गया तो V square upon R G यहाँ पे हमारे पास दिख रहा है। अब हम क्या कर रहे हैं, नम, जो न्यूमरेटर है और जो डिनोमिनेटर है दोनों को कॉस थीटा से हम क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। जैसे ही हम इसे कॉस थीटा से डिवाइड करते हैं तो साइन को कॉस से डिवाइड करेंगे तो साइन अपॉन कॉस हो जाएगा, लेकिन जब आप कॉस को कॉस से डिवाइड करेंगे तो कैंसिल होके वन आ जाएगा। और अपॉन में भी ऐसे होगा, R minus F sine theta upon cos theta और इक्वल में क्या आ जाएगा, V square upon R G. अब tan sine theta plus sine upon cos क्या होता है, टेन होता है, तो R tan theta plus F और R minus F sine theta equal क्या हो जाएगा, V square upon R G. लेकिन आप देखें कि म्यू जो है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो होता है वो फ्रिक्शन एफ़ अपॉन आर के इक्वल होता है है ना? तो आर जो है यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन है हमारी और एफ़ जो है फ्रिक्शन है। तो एफ़ इक्वल म्यू आर हो गया। क्या हो जाएगा? एफ़ इक्वल म्यू आर तो एफ़ की जहाँ पे भी वैल्यू वहाँ पे हम क्या पुट कर देंगे? म्यू आर पुट कर देते हैं। तो R tan theta plus mu R upon में R minus mu R tan theta equal V square upon R G आ रहा है। दोनों तरफ़ से हमने क्या कर लिया? ऊपर से भी हम आर को कॉमन ले लेते हैं न्यूमरेटर में से भी और डिनोमिनेटर में से भी हम क्या करते हैं? आर को कॉमन लेते हैं। तो हमारे पास होता है tan theta plus mu upon में one minus mu tan theta और आर से आर क्या हो जाएगा? यहाँ पे कैंसिल हो चुका है। तो we square यहाँ पे आप देखें कि we square के ऊपर में आर जी जो है ये इधर डिवाइड में है। हम जब साइड चेंज करते हैं तो डिवाइड से कहाँ चला जाता है? मल्टीप्लाई में। तो V square equal R G और mu plus tan theta upon one plus mu tan theta हमारे पास बच रहा है। तो we square यहाँ पे वी का स्क्वायर है, जब हम स्क्वायर हटाते हैं तो स्क्वायर के बाद हटाने से क्या लगता है? रूट लगता है। तो we square क्या, we equal क्या हो जाएगा अंडर रूट में आर जी ब्रैकेट में mu plus tan theta upon में one plus mu tan theta. ये इक्वेशन नंबर थर्ड है। यही हमारी यहाँ पे वैल्यू है।